नमस्कार आप देख रहे हैं युवा तक भारस समाचार। मैं हूँ आपके साथ अक्षिता मौर्या, आई ये रुख करते हैं फटाफट खबरों की यूँ। नाओ जन्पत के हिलॉली ब्लॉक शेत्य के असेहा गाउं में संपन्य हुआ विशाल तंगल। विरार्दंगल में पहलवारों ने दिखाया अपना दमखम विरार्दंगल में शेत्य पत्रकारों को भी अंगवस्त्र कला मोटारी देकर कमीटी के सदस्यों ने सम्मानित किया। महरास में जान सबाद चुनाओं 2024 के लिए महाविकास अधारी के 20 शेट शेरिंग फाइनल हो गई है। तीनों दल अपने पोटे से सीटे देंगी इस बात पर भी सहमती बनी हुई है। जार्खन में चुनाओं के मद्य नजार जग्यों के प्रदेश प्रभारी खीरू महतों के बेटे दुशिन बटेल ने पार्टी से इस्तिफा दे दिया है क्योंकि मांटू सीट एंडिये गर बंदन में अजासु की पास चली गई। विहार के मुख्यमंदी नितिश कुमार जार जग्षन में एंडिये उम्विद्वारों के समर्थर में प्रचार करेंगे। विधान सबस्वत चुनाओं में खराब प्रदर्चन चुनाओं के नेमों को पूरा नहीं करने के कारण लिया गया है। बॉलिवड के मश्यूर अभिनेतर सल्मान खान के साथ इस समय जो कुछ भी हो रहा है उसके बारे में किसी को नहीं पता साथ 24 सल्मान खान के लिए कुछ खास नहीं रहा है इपकी पास से ही सल्मान खान को लगता धंकिया मिल रही है। अप्रिल माह में पहली बार सल्मान खान के घर के उपर गोलें चाय गई थी, बात यहां तक नहीं रुकी, फिर उसके पाद हमलावारों ने सल्मान खान के दोस्ट बाबा सिदिगी को दशेहरा वाले दिर उनके बेटे के दफ्तर से आते समय गोलें से भून दिया. अलो अरजन अभीनेश पुषपा 2 दरूल की रिलीस पर फैन्स नजरेगराएं बैठे पुषपा दराइस की जबद सफलता की बात से इसकी सीक्वल ने दरशोग को काफे उससाहित कर दिया है. वहीं निर्देशर सुकुमार की फिल्म में रिलीस से पहले ही रिकॉर्ड टानर शुरू कर दिया कहा जा रहा है कि अलो अर्जन की मोवी ने 1,085 करोड रुपे का टोटाल प्री रिलीस कलेक्शन अपने नाम कर लिया है. उत्तर प्रिदेश में 10 सीटों पर होने वाले उक्चनाओं में इंडिया गरबंदन में सीट बटवारे को लेकर तस्वीर अब साफ नहीं हो सकी है. सपा और कॉंग्रेस की बीच सीट को लेकर तनातरी जारी है. इस बीच खबर सामने आ रहे हैं कि बीती देर रात राहुल कांधी और अखलेश यादों में इस मुद्य पर बात हुए. मीडिय रिपोर्टेस के मताबिक पांच सीटों की मांग कर रही कॉंग्रेस अब तीन सीटों पर चुनाओ लड़ने के राजी हो गई है. यह माना जा रहा है कि शैर और गाजियाबाद सीट की बादर समाज़री पार्टी फूल पर सीट भी कॉंग्रेस को देने को तयार हो यह हाला कि कॉंग्रेस पार्टी चुनाओ लड़ेगी या नहीं या पैसला राहुल गांधी ही लेगे. इसी के चलते यूपी कॉंग्रेस अद्धेश अजयराय और प्रदेश प्रभारी अभिनास पांडे दिल्ली पहुच गये है. यूपी में श्रतों संपतियों पचारा प्रदेश सरकार उठाएगी. उत्तर प्रदेश में 7,624 गौश्रा अले स्थालों में 12 लाग से ज्यादा उगवश है. पशो की संख्या को देखते हुए प्रदेश में हलेचारी की कमी है. इसके लिए नैने स्थान तलाश करने की योजना है था कि वहां हलेचारी से भाद अन्वे शोद कंके द्रभी स्थापिट हो सके. इन खबरों में बस इतना ही बने रहे युवा तक भारस समचार के साथ.